जया माता की बिटा मातरानी खुश्यां दे सदा सुखी रखे सबकी मनों कामना पून करे दाता और आपको जोली भर-बर के ग्यान बक्षे दाता ताकि आप भी अपने जीवन में नाम यश सुख दौलत सब कमा सके आज से जो चीज हम शुरू करने जा रहे हैं यह प्यूर और प्यूर लाल किताब का जोतिश होगा शुरूबात में हम जितना भी सीखेंगे वो सारे का सारा बेश जो है वो लाल किताब से ही दिल लिया गया है और उसके बार में क्योंकि मेरा भी बेश यही है और जब हम इसको करते हुए चार-पांच मेहिने में जब हम देखेंगे कि हाँ आप सब में परफेक्शन आ रही है और आप वहां तक पकड़ कर पा रहे हैं हो तो उसके बाद में हम फिर इसको वशिष जोतिश में लेके जाएगे क्योंकि लाल किताब ये एक अलग विद्या है जो अब वशिष जोतिश है वो एक अलग विद्या होगे है लेकिन इसका आधार वशिष जोतिश का भी वो लाल किताब ही है यह आपको समझ के चलना पड़ेगा बहुत सारी दुनिया यहां personally मेरे साथ मीटिंग करने आती है कोई तो कहता था आप समसे लाक रुपे ले लो दो कोई शाय दोजार भी अफोर्ड नहीं कर पा रहा लेकिन मैंने देखा कि सब में काबियत है सीखने की बहुत सारे बचे ऐसे कि जिनकी कुंडली के अंदर साफ तोर पे है कि इनकी अंदर यह काबियत है लेकिन वो अभी अपने हालात की वज़े से वो सब कुछ अफोर्ड नहीं कर पाते हैं तो पीछे बिजी भी काफी था वही सब कुछ देखते हुए है फिर यह सोचा कि नहीं क्या लेना पैसा मातरानी के पहले देया है कोई कमी नहीं है और यह तो वैसे भी ग्यान की बात है जिससे जग के अंदर बहुतों के दुख खरे जाएंगे बहुतों का कल्यान होगा तो यह कल्यान कारी विद्या क्यों न सबको फ्री में दे दी जाए क्योंकि जितना कल्यान करने वाले लोग होंगे उतना ही तो इस जग में से इस दुनिया में से दुख कम होगा और अगर यह बड़ी सोच हमी ने ना बनाई तो और कौन बनाएगा और हमी अगर यह सब कुछ करने वाले हैं और परमात्मा ने यह गुन हमें दिया है तो क्यों इसे एक ही जाने तक या एक ही घर तक सीमित रखा जाए इसको अगर हम असीमित लोगों में बाढ़तेंगे तो कल को हम पूरे जगत में साबित कर सकते हैं पूरी दुनिया को बता सकते हैं कि ये जो एस्टो साइंस है ये कोई मिध्या नहीं है ये कोई भर्माने वाली विद्या नहीं है ये जो कहते हैं बहुत सारी ज़्या तर दुनिया एक ही बाल बोलती है और बहुत सारे हमारे एस्टो ला मिल जाता है कि जीवन कहान जाएगा बिलकुल गलत बात है बटा इस से अंदाजा नहीं मिलता इसके साथ जह इस साइंस के जरिए हम एक इनसान के पल को जान सकते हैं उसकी नेचर को जान सकते हैं उसके ले जीवन में कब क्या घटित होना है, यह जान सकते हैं, उसकी नेचर क्या रहेगी, उसकी मान सिक्ता क्या रहेगी, जिस से की, वो अपने जीवन के अंदर सुख या दुख ही कठा करेगा, हर इंसान के अंदर की वो कमी, जिसके कारण की वो दुख ही दुख पाता है वो सारी चीजों को बड़ी असानी से जाचा जा साथ है और जो सबसे बड़ी बात है हमें रिष्टे नहीं समझा पाते हैं क्यों मिया बीबी लड़ते हैं क्यों भाई भेन लड़ते हैं क्यों बच्चों के साथ वेचार नहीं मिलते क्यों बीमारी आती हैं यह हमें समझ नहीं आ पाता हम इंसान को और जब समझ नहीं आ पाता तो हम हताश होते हैं निराश होते हैं उस हताशा और निराशा के बीच में लड़ाईयं होती हैं इसके कारण फिर हमें जब कुछ नहीं समझ आता तो एक ही बात समझ आती कि इसको इतनी सी बात समय नहीं आती क्या है और वहां से डिफ्रेंसिश शुरू होते है तो रियालिटी में जो भी इस विद्याक को जानकार हो जाता है उसको सामने वाले की मांसिक्ता समझ आती है उसके सोचने का तरीका उसका चाहने का तरीका किसी भी काम को करने का तरीका उसका जब समझ आने लगता है तो इनसान सामने वाले को बच्चे की तरह माफ करने लगता है और सामने वाला बेशक अपने से बड़ा हो लेकिन उसको मा सबसे पहले तो अपना जीवनास हमें गुस्सा नहीं आता और उसके बाद में फिर दिल करता है कि नहीं इसको वाकई में यह प्राब्लम में यहीं तक समझता है यहीं तक करता है और फिर दिल करता कि नहीं इसकी भी मदद करती जाएं क्योंकि इसके कारण इसके जीवन में इतनी सारी ख्राब्लम कि आनिया है तो अब जब इतनी सारी बातों को एक एसलाजर समझ सकता है और समझ के जब चलता है तो बैटा जीवन असान नहीं बहुत-बहुत-बहुत असान होता चल जाता है और हम यहीं चाहते हैं कि सब का जीवन असान हो, सब लोग अपने जीवन में सुखी बसें, खुशियें पाएं, अपने परिवार को चलाने की ख्शमता हो सब में, और जिन्दगी के अंदर ना फैनेंशली दुख हो, और ना बिमारियों के दुख हो, लाल किताब की सबसे बड़ी खासियत एकी रही है, बैटा, मैंने कई बार आप सब को बताया भी, आप में से कुछ बहुत सारे पुराने लोग हों गए, कि लाल किताब बिमारियों के उपर जादा काम करती है, बिमारी क्यों आती है, किन ग्रेहों की वज़ज़ से आती है, कि सारी चीजों पे भी यह पूरा काम करती है, और क्योंकि कहा जाता है ना, कि सबसे बड़ा धन निरोगी काया है, तो इसलिए लाल किताब भी इसको, प्रत्थमताई इसी चीज़ को देखने के लिए बोलती है, कि सबसे पहले ये देखो, कि हर को इन निरोगी हो, और क्यो तो इसलिए लाल किताब भी बोलती है, कि बिमारी का इलाज है, मौत का कोई इलाज नहीं, दुनियावी हिसाब किताब है, कोई दवाए खुदाई नहीं। कि यानि बिमारी अगर आई है, तो लाल किताब के उपाई उसको ठीक कर सकते हैं, लेकिन अगर मौत आई है, तो शायद वो ठीक नहीं कर सकती हैं। को खराब करने लगता है, तो वो मौत का अतारत नहीं होता। लेकिन शरीर बहुत कमजूर हो जाने के कारण और आग्मी अपनी उमीद जब छोडने लगता है, तो तब मौत के करीब पहुंच जाता है। तो इन लोगों की लाल किताब बहुत जवर्दस मदद करती हैं। लेकिन अगर किसी की फिक्स मौत ही आई है, जैसे कुंड़ी के अंदर एक योग होता है बुद्नों, ब्रस्पती, ग्यार्मे में। तो इनसान की जैसे 64 साल की उम्र उसके अंदर उसे वाके में मौत का जटका लगता है। इसमें और भी बहुत सारी चीजे हैं कि जब एक, तीन, छे, साथ, नो के अंदर चंदर के तु ब्रस्पती ना हो, समगे तब ये चीज होती है। लेकिन अगर इनमें से कोई एक भी चीज एक, तीन, छे, साथ में अपलाई हो, कि चंदर के तु इनमें से किसी में हो तो ये नहीं हो पाता। ना हो और ब्रस्पती उसक्वाग्यार्मे में हो तब होता है। तो इस तरह के बहुत सारे फिक्स योग है। और जैसे शुक्र किसी का भार्मे में हो, दूसरा और साथ में घर खाली हो, आदमी को एक के बाद एक के बाद एक तकलिफ आती है। बिमार पे बिमार होता चला जाता है। लेकिन वही शुक्र जब बार्मे में होता है, दूसरे साथ में के अंदर ग्रह हों, तो इनसान सुख और आश भी भोगता है। उसको सब मिलता है। लेकिन शुक्र बारा को कहा जाता है, जब दूसरे साथ में घर में कोई भी ग्रह ना हो, इसे बोलते हैं मिट्टी। कि मिटी कहने का मतलब यह कि बिमारी यह लगती जाएंगी और पता नहीं कब चला जाएं तो फिक्स जेट तो कोई है नहीं इसी परकार से ग्रहन के बगत सूर्य ग्रहन हो चंद्र ग्रहन हो आदमी की मौत से तीन साल पहले ही मौत का अरसा शुरू हो जाता है और जब आप एक बड़े असलोजर बन जाओगे तो उस वक्त जब आप निकाल के देखोगे कि उसकी उमर तो वहां तक की है लेकिन सूर्य ग्रहन और चंद्र ग्रहन वालों का तीन साल पहले से ही वो सिंट्म्टम्स आया थे कि लोग बहुत पहले ही चले जाते हैं तीन साल पहले ही चले जाते हैं या दो साल पहले चले जाते हैं तो यह जब हमें इतनी बड़ी बाते कर रहे हैं हम मैंने बीच में तो कुछ छोड़ा ही नहीं सीधे हम इंसान की उमर तक मौच तो जो हमें इतनी बड़ी चीज तक भी बता देता हो बिटा वो विद्या छोटी कैसे हो सकती है या वो अंदाजे कैसे हो सकते है या तुक बंदी कैसे हो सकती है मेरा ख्याल यह तो इतनी बड़ी विद्या है जितनी अभी तक modern science ने भी कोई त्रक्की नहीं पाई कि वह यहां तक पहुंच के यह सब कुछ बता सके लाल किताब में कहा जाता है कि केतू बुरे वाले लौ यह अभी नहीं मैं बताऊंगा आपको खुलके क्योंकि अभी तो आपकी पहला स्टैप भी नहीं पार हुआ लेकिन वैसे ही मैं अपने बात को रखने के लिए क्योंकि आपने से बहुत सारे लाल किताब के जोच्छी भी जुड़े होंगे वह भी इसीज़ को जानते होगे कि केतू को अशुब करने वाले लौ यानि बुद्ध आगे शुकर पीछे वर्षवल के अंदर जब कायम होते हैं और पापी ग्रैत तक्त पे आता है तो वो इंसान की मौत का साल होता है मेरे को पता मैंने 100% क्लियर नहीं किया लेकिन मेरे गुरू भी मुझे ऐसे सिखाते थे मुझे भी जाके पांच साल बार पता चला था कि यह क्या होता है तो शुरुआ तो हमें ऐसे ही लेकर चलने पड़ेगी और उसके बाद बहुत सारी दुनिया का यह पडिक्ट किया मैंने और वो वापिस आ करके उनके बच्चों ने भी बताया या उनके संबंदियों ने बताया कि आपसे मिलके गए थे उसके बाद वो चले गए तो यह जो आज मेरे उपर आपको confidence नदर आता है मैं सबको किसी को भी कुछ भी उसी वक्त पताना शुरू करता हूं बेड़ा यह कुद्रती ताकत आप कह सकते हो लेकिन कुद्रती ताकत इतनी है कि परमात्मा ने मुझे सीखने की जिग्यासा का जिगर बहुत बढ़ा दिया और जिसके चलते हुए दिन रात इसके अंदर लग करके और एक छोटी छोटी चीज़ को भी अब्ज़ाब करके किताब में लिखा हुआ सामने भुकता हुआ और सामने दिखने वाला इसको बहुत ही बारीकी के साथ जब इसको तोला मैंने तो तब किताब के लिखे हुए शब्दों के अलावा भी शब्द में दूसरे को पताने के काबिल बनागा हर एक एस्ट्रोलाजर को एक अच्छा साइकलाजिस्ट होना चाहिए हर एस्ट्रोलाजर को एक साइंटिस्ट होना चाहिए हर एक एस्ट्रोलाजर को दिल का अच्छा और साफ होना चाहिए हर एक एस्ट्रोलाजर को दूसरों की भावनाओं का कदर करने वाला होना चाहिए और जो सबसे बड़ी बात एक अच्छा एस्ट्रोलाजर एक अच्छा लिस्नर होना चाहिए, सुनने वाला होना चाहिए और जो भी ये इतनी सारी जो मैंने खूबियां बताई है इस में से जितनी खूबियां कम होंगी वो उतना ही चोटा एस्टराजर होगा और जिसमें ये सारी खुबिये होंगी वो उतना ही बड़ा एस्ट्रोजर होगा तो इसलिए आज आप मुझे सुन रहे हैं लेकिन कल आपको एक अंजान सा कोई आदमी जिसे आप जानते भी नहीं पहले उसका पहरावा भी ज्यादा अच्छा नहीं है अगर वो कोई एस्ट् मिनट पंद्रा मिनट तक बोलने का मौका दे ताकि आप तोल सकें कि वाके में उसके पास में एक अच्छा ग्यान है क्या और यह सुनने की एक्षमता और जल्दी इरिटेट ना होने के गुन इंसान की जोली को भरके मालों माल कर देता है इसलिए जब भी अपने जीवन में बना पर अपने भाई भेन अपने माबाप अपने परोसी अपने रिशेदार कि जो भी कोई बोल रहा होगा ना तब आप इरिटेट नहीं होगे और यह वाली जो एक्सरसाइज है आपकी यह आपको बहुत बड़ा मुकाम दिला सकती है कारण क्या है जब हम सोना भी खोजने जाते हैं ना बिटा तो खुदाई चलती रहती है हीरा खोजने जाते हैं तो भी खुदाई चलती रहती है बहुत सारे मिटी या बहुत सारे कोईले हटाने के बार सोना या हीरा प्राप्त होता है इसी परकार से इस दुनिया के अंदर रहते हुए दुनिया से सीखने वाला जो काम है वो तब ही आप दुनियादारी पूरी समझ पाओगे जब आप दुनिया को रोज जादा सुनोंगे और ना कि बोल बोल के अपनी काबियत बताओगे तो इसलिए जो सुनने वाला होता है वो भरा हुआ होता है भारी होता है क्योंकि उसके अंदर ग्यान बहुत होता है और जो बोलने वाला होता है तो वो कहावत आ जाती है खोखला, चना, बाजे, घना यानि कि ग्यान से वहीन है लेकिन बोल के साबित करना चाहता है कि मैं ग्यान वाल हूँ तो इसलिए खोखला चना बिलकुल नहीं बनना, हमें तो भारी भरकम सोना बनना है, भारी भरकम और अगर बारी बरकम हम सोना बनेंगे और सोना बनके हम तपेंगे मेनद करेंगे तो बेटा हम कुंदन भी बन जाएंगे और कुंदन बनने के बाद फिर अगर कुछ जादा तपाद तो फिर तो राक ही उकती है वेटा तो कुंदन बनने तक की मेनद जरूर कर ठीक है और ये एक बार बन गए तो बस फिर फिर जिस चीज के लिए आज आप पहली बार आए हैं वो सपना आपका उस दिन सच हो जाएगा और आप स्वेम बहुत अच्छी अच्छी परडिक्शने करके लोगों के जीवन को आप सार्थक बनाने चल पड़ेंगे और लोगों को सुख देने के आप काबिल पर जाएगे ये कितनी बड़ी विद्या है इसी बात से आप अंदाजा लगा लेजिए कि छोटे होते हुए मैं जिनके पाउहार लगाया करता था आज वो मुझे देखते ही मेरे पाउहार लगा लगाते हैं वो मेरे नहीं लगाते हैं वो जो विद्या मेरे पास है वो उसको नतमस्तक करते हैं उसके आगे अपना माथा जुकरते हैं क्योंकि ये जितनी विद्या है इसकी जूर्त उनको भी पढ़ती है और समय समय पर जब वो इसकी भी एडवाईज लेते हैं, वो पाई करते हैं, जब वो ठीक हो कियाते हैं, तो उनको बहुत अच्छा लगता है. और वो एक सवाल बड़ा प्यारा किया करते हैं, और जिसके लिए ये मैं फ्री सेशन बनाने के लिए मज़़ूर हो गया. और वो क्या एक सवाल करते हैं, कहते हैं, गुरुजी आपके पास, हमारे पास तो आप हो, और जिनके पास आप नहीं हो, उनका जीवन कैसा होगा. कहते हैं दुख सुख तो हम भी जेल के आई हैं इधर आप बताते हो तो दुख भी मिट जाते हैं उपाई करते हैं कहते हैं लेकिन जिनके पास आप नहीं हो वो तो यह चीज मुझे भी सोचने पर मजबूर करती है कि दुनिया में किस परकार का जोतिश होता है बटा आप सब को मुझे बताने की जोट नहीं है आप सब इसके जानका रहे हैं आप सब जानते हैं कि किस परकार का जोतिश होता है लेकिन एक perfection वाले जोतिश तक पहुंचना बहुत जरूरी है हम हर बार जब भी मिलेंगे दो session करेंगे एक session वो जो जो जोतिश का प्रारंभिक विज्ञान होगा प्रारंभिक विज्ञान यानि कि ग्रहों के जानकारी, कौन से घर के अंदर ये उच्छ होते हैं, कौन से नीच होते हैं, यहां से शुरुआत करके दिरे दिरे हम आगे बढ़ेंगे, यह तो एक सेशन, लेकिन उसके बीट में हम दूसरा सेशन भी रखेंगे, कि जो लोग ये प्रारंभिक जोतिश विक्यान जानते हैं, लाल किताब के बेक्स को जानते हैं, लेकिन उसके आगे बढ़ रहे हैं, उनको आगे की नौलिज चाहिए, तो हम उसके उपर भी बात करेंगे जरूर, तांकि यहां आने वाला कोई भी खाली हाट ना जाए, उसको और अच्छा, और अच्छा, और अच्छा मिले, क्योंकि कोई भी दस्वी क्लास पढ़ने के बार वापस पांच भी में एडमिशन नहीं ले था, और थोड़े अगर स्टेप आप आर कर चुके हो, तो आपको पीछे का विज्ञान सीखने में कोई इंटरस्ट नहीं रहेगा, ये भी बात सकते हैं, लेकिन जो नए आए हैं, उनके के लिए अब हम स्टार्ट करते हैं, बीच में अगर कोई इससे उपर का विज्ञान जानता है, कहने का मलब ये है कि अगर बेसिक आप जानते हो, उसके लावा अगर कोई आपकी जनल क्वेरी है, जनम कुणली के ऊपर, परसनल जनम कुणली के ऊपर डिसक्रशन नहीं होग जनल क्वेरी जो जोति सिखा दे, ऐसी कोई भी होगी, तो बेटा उसका मैं जवाब भी देंगा, और वो आप कमेंट में छोड़ सकते हैं, यहां चैट बॉक्स पे छोड़ सकते हैं, और उसके उपर हमारे बच्चों की नजर होगी, ऐसे जो भी सवाल होगे, उनका मैं क्या रहे हैं, सबसे पहले लगन कुणली दिखाओ, प्रारंबिक विज्ञान की, बेटा यह हमारे जोतिश की प्रारंबिक विज्ञान की बुक है, जो हमारे स्टूडेंट रहे हैं, जो हमसे पढ़के जा चुके हैं, उन सब के पास यह किताब है, और अगर कोई यह लेना चाहें, तो बाद में आपनी कोरी यहां छोड़ सकता है, उसको घर बैठे यह किताब उप्लब्ध हो सकती है, देक है, और वो आपको हमारे टीम बता देगी, कि इसकी क्या कॉस्वगरा है, तो वो आपको घर बैठे मिल सकती है, यह कुर्स की, यह लगन है बिटा, या लग पहले घर को एक नमबर दे के बारा के बारा घर तर्तीब से भर देज़े, ठीक है, लाल किताब ऐसे ही है, लेकिन आगे चल के आपको पता चलेगा, कि जब आप परंगत होने लगेंगे इसमें, कि राश्यों का बहुत बड़ा महत्वर लाल किताब में भी है, ठीक है, जब सीखना हो तो तब इस महत्वर को साइट पर रखने के लिए बोला गया है, लेकिन जब आग में परंगत हो जाता है, लाल किताब के जरीए अपना सब कुछ देखने लगता है, तो उस वक्त राश्यों का बहुत बड़ा महत्वर सामने आता है, अब इसके अंदर जो पहला गर है, वो राज सिंगासन सिहात ही सिरफ इतना ही लिखा है, लेकिन सचाई क्या है, इनसान का सभाव बेशक पांचवे घर से देखा जाता है, लेकिन लगन से भी बहुत हद तक सभाव मैच करता है, इसके अंदर जो भी ग्रह बैठता है, जो भी ग्रह इसके अंदर बैठ गर कर जाती है और वो जो भी गर्य हो शुब या अशुब ग्रय बैठा हूँ उसके अनुसार उसकी सोच बड़ी बनने लगती है यहां शुब बैठा हो तो यह राज सिंगह संद और यहां अशुब बैठा हो तो यह सिहत की खराबी का जाइब यहां शुब ग्रया बैठा हुआ हो तो स्वास्थे अच्छा के साथ राज सिंगासन देता है और यहां बुरा ग्रया बैठा हो और उस बुरे ग्रया से समंद्र काम भी हो तो खराब सेहत के साथ उस ग्रया का खराब काम दे करके उसको राज सिंगासन पर बैठाता है तो यह तो पहले घर का बहुत बड़ा रोल है, हमारे जीवन के अंदर के सुख और दुख को पाने के लिए, वाहन के सुख पाने के लिए, अपना परभाव दुनिया में जमाने के लिए, इसी परकार से दूसरा घर, इसमें लिखा है ससुराल, धन, पैत्रिक, संपती, धर्मस्थान अब ये जैसे लाल किताब में लिखा रहा हम, वैसे आपको दी रहे हैं, लेकिन अपने एक्स्पिरिस से अगर हम देखते हैं, तो ससुराल के सुख और अपने कुनबे के सुख दूसरे घर से ही दिखे जाते हैं, जितनी भी नगद माया, बहुत सारी दुनिया ऐसी होती है बैटा जिनके घर में नगद पैसे बहुत पड़े होती हैं, बैंकों में इतने पैसे नहीं होती है, कई लोगों को लाखों करोडों रुपे कठे करके रखने का शौक अपर है, जिनका भी दूसरे घर के अंदर शुख ग्रह होती हैं, अच्छे ग्रह बैटे हुए हों, उन दूसरे को आदत भी होती है, जिसके शुब ग्रह बैठे हों दूसरे घर के अंदर, एक तो वो बोलने में बड़ा मिठा और अच्छा होता है, बोलबानी भी इसी घर से देखी जाती है, तो बोलने में अच्छा होता है, पैसा अपनी जेब में रखने का, अपने एंटे मे अपने घर पे रखने का आदी होता है, ये भी इससे दिखा जाता है, दूसरे घर से, पैत्रिक संपत्ती दूसरे घर से ज़रूर मिलती है, लेकिन अगर भागय स्थान, यानि कि पूर्वजों वाले घर के अंदर भी कोई नो कोई शुब रह हो, तो पैत्रिक संपत्ती प् फिर तीसरा घर, इस्जत मान परतिष्ठा, छोटे भाई बहन, प्राकरम तथा सिहत, अब यहां पर क्या होता है, इन घरों के अंदर जब कोई शुब रह बैठते हैं, तो आदमी इस्जत कहां पाता है, विदेश में जाकर, या घर से दूर जाकर, प्राकरम कहां दिखाता है, घर से दूर जाकर, जालातर फौजियों की कुंडली के अंदर, आप तीसरे घर के अंदर मंगल देखेंगे, जालातर फौजियों की कुंडली के अंदर, आप तीसरे घर के अंदर मंगल को पाएंगे, तो वो घर से दूर जाकर के अपना प्राकरम दिखाते हैं, छोटे भाई बैन इस घर के अंदर अगर कोई शुब ग्राया बैठे हैं तो छोटे भाई बैन का असीमित सुख मिलता है अग्याकारी होते हैं गले लगाने वाले होते हैं और अगर कहीं इसके अंदर अशुब ग्राया बैठे हों तो आपके बड़े होने के कारण आपको सारी देगी वो आपको कोई धंका सुख नहीं दे पाते हैं पर आपको उनको सुख देना ही पड़ेगा अगर तीसरे घर के अंदर कोई अशुप ग्रेटा है और या इसका एक ही रिजल्ट निकलता है कि या तो छोटे भाई बेन सेहसे मिकार हो जाते हैं या फिर वो छूट जाते हैं अगर बुरा ग्रेटा हो और अगर यहां अच्छा ग्रेटा हो तो अपने सगा कोई छोटा भाई बेन हो या ना हो उसके बावजूर भी दुनियादारी में से आपको छोटे भाई बेन मिलते और वो आपको بहुत सुख देते हैं आपका बहुत साहत देते हैं यह जर्म गुल्ली का तीसरा खर है और जितने लोग राइटिंग करते हैं, लिखने के शुकिन हैं और लिखकर के छापने के भी जिग्यासा रखते हैं, उनका तीसरा घर प्रबल होना बहुत ज़रूरी है और तीसरे घर में का पूंत असर जो लाइफ के अंदर नजर आता है वो 34 साल की उम्र में नजर आता है या 34 साल गुजरने के बहुत नजर आता है तो भाई बहन के सुख दुख का जो डिसीजन है यहां से वो इनसान की 34 साल की उम्र से सामने हम देख करके करें तो वो जा रहा होता है इसके बाद जनम कुडली का चौथा घर जिसके अंदर लिखा हुआ है घर की सुक्षानती रुपए पैसे का सुख माता नानी दादी सास लेकिन आपको बता दूँ घर के अंदर का जो भी इंटीरियर वो सब चौथे घर से दिखा जाता है अगर इसमें बैटने वाला कोई लैविश ग्रह हो राजसी हो शुब हो तो इंसान का घर राजाओं जैसा होता है मैंने तो बहुत गरीब लोगों को के घरों में भी इस तरह का बच्चा पहला होते देखा है और उसको मैंने महल बनाते हुए देखा है आज ही एक लेड़ी आई थी उनको डॉक्टर ने सिजेरियन के लिए बोला था कि आप डिलिवरी सिजेरियन करवा सकते हैं तो मैंने उनको आज डेट दी है शायद 22 दिसंबर की मैंने उनको डेट और उसमें मैंने खास चीज क्या देखी सूर्य बुद्ध चंदर और शुक्र ये चार ग्रह चौते घर में बैठे थी और जब भी ये चार ग्रह चौते घर के खास ही आता है ये तो खैट लॉक की बात है वो बाद में करूं लेकिन कहीं आपके मन में ना बस जाए इसलिए मेरे को ये बताना जरूरी है कि चौते घर में दो ग्रह बैठे हों चंदर्मा और उसके साथ कोई ग्रह बैठा हो तो अच्छा होता है चंदर्मा के साथ दो ग्रै और बैठे हों, यानि कि चंदर्मा अकेला और उसके साथ कोई दो और ग्रै बैठे हों, यानि कि तीन ग्रै हों, तो ये बहुत ही अशुब होता है, इनसान को नुकसान पर नुकसान होते हैं, और अगर चंदर्मा के साथ तीन और ग्रै बैठे हों यानि टोटल चार बैठे हुए हो चौथे घर के अंदर ये बे इंतहा शुब होता है, पैसा बरसता है, प्रॉपर्ट ये बनती हैं, गाड़िये अपनी होती हैं, लग्जरी गाड़िये होती हैं और किसी चीज़ की कमें नहीं होती है, तो आज उस लेड़ी को जिसके उपर आज की डेड़ में 25-30,00,00,00 का करजा था, उसको ये मैंने डिलिवरी का टाइम दे करके बेजा है, मुझे पता बच्चा पैदा होने के तीन साल के अंदर वो इस हालात में होंगे, कि वो लोगों को एक-दो करोड रुपया उधार दे सके हैं, नसीब से बड़ी कोई बनाता है, तो चौथा घर, इंटीरियर का भी है, आप जो वहन खरीते हैं, आपने जब मकान खरीदना होता है, आपने जो प्रॉपर्टी खरीदनी होती है, घर के अंदर की जो सुक्षांती होती है, जो मा का सुक होता है, मौसी, मामा का भी इवन, दादी का नानी का इन का जो सुख होता है यह सारे के सारा चौथे घर से दिखा जाता है और एक बात और अगर किसी को केजरी वाल जी जैसा नेता बनना हो तो चौथे घर में केजरी वाल जी जैसे ग्रैफ होने बहुत जरूरी है क्योंकि यह स्पीच का अगरह है यहां से प्रवचन का अगरह है आप जो बोलोगे उसका परभाव किस तरह से लोगों पर पड़ेगा यह इसका अगरह जरूरी का चौथा घर है आपने बहुत सारे नेता देखे होंगे कुछ जाने पैचाने नेता हैं वो स्पीच देते हैं आपको प उसका कारण यही होता है कि चोते घर में जिनके ग्रै बैठे हुए हों कि this प्रभावशालिख होती है चोते घर में बैठ करके आलमी कि बहुत ही अच्छा स्पीकर भी मंता है बहुत प्रफेसर बनता है समझाने बेंद कि शम्ताय बहुत अच्छ तो इस तरह से यह वह फिर आगए आगए हम पांचवे खर्ट विद्या पिता प्रेम संतान और संस्कार इसके बारे में आपको एक चीज बहुत ही ज़रूरी जानने पड़ेगी कि हमारे मांसिक्ता में जो कुछ भी समाता है वो संसकार होते हैं, वो हमारी सोच होती है अब माल लीजिये, अगर किसी की दिमाग के अंदर विप्रेट लिंगी का अकरชन ही फसा हुआ है तो उसका तो वही संसकार है अगर ऐसा इंसान बहुत कड़वा बोलता है, बहुत ही बुरा बोलता है, गर वाले हो या बार वाले हो किसी के परवा नहीं करता तो वो तो उसका संसकारी है बैटा वो भी इसी घर से दिखा जाता है इसके लिए का जाता है कि शुक्र अगर छटे घर में हो बुद्ध पांचवे घर के अंदर हो तो लाल किताब कहती है इनसान और जानवर में एक ही परहेज है और वो है कि इनसान मीठा बोलता है और जानवर कड़वा बोलता है गुस्से बोलता है और यह योग इनसान को भी जानवर बना के रख देता है और ऐसा इनसान खाली बैठके लिए खाता है डंसे कमा भी नहीं पाता है तो कुल मिला करके पांचवे घर के अंदर बहुत ज्यादा वाले शुख रहा जाए तो इनसान का बहुत ही ज्यादा सोचने का का हुद आ आपे और सोंख के नही नहीं प्लाणिंग बिनाना नहीं ने त्रीकेटरण नहीं काम करना में उसको अच्छा लगता है क्योंकि उसकी बुद्धि साथ गहती है आदे अच्छे, आदे बुरे बैठे हुए हों, ज़्यादा हों, तब भी वो काम्यापी देता है, क्योंकि ऐसा इंसान अच्छाई और बुराई दोनों का पुतला होता है, लेकिन सारे बुरे बैठे हुए हों, माबाप का सुनना वो भी बेकार, बेकार बोलते हैं, माबाप भाई-बैन समझजाए तो वो बेकार, दुनिया दारी समझज़ाए तो वो बेकार, दुनिया दारी में काम करने जाए हर जागा से नौकरी छोड़ के आ जाएंगे, नौकरी छूटने का घर भी जनम-कुली का पाँचवा घर है, जिस वर्ष के अंदर लाल किताब के अनुसार जिसकी दशा अंतरदशा चल रही है यानि कि मालो ब्रसपती में ब्रसपती चल रहा है ब्रसपती के अंदर में केतू चल रहा है इन में से जो भी कोई ग्रैड पांचवे घर में वर्षवल के अनुसार आ जाएगा तो उस समय के अंदर वो नौकरी छुड़वा सकता है अगर इंसान की लगी में तो नौकरी छूटने का घर जनम पुल्ली का पांचवा घर है और इसमें नौकरी लगने के लिए सिर्फ एक ही ग्रह काम करता है और वो है सूर्या क्योंकि उसका अपना घर तो सूर्या हो तो वो दूसरों से लग और बाकी कोई भी आए तो वो नौकरी पे लिटिक ने देता अपनी ही मानसिक्ता बनाता है अपने ही थौट बनाता है अपनी प्लान बनाता और अपनी काम करने के लिए मजबूर करता है और जितने प्रेम संबंद बनते हैं उसमें पांचवे घर का रोल बहुत जवर प्रेम संब्सान को चुनके लाता है एक्जामपल दे देता हूं कि जनम कुनली के पांचवे घर के अंदर चंदरमा बैठा हुआ हूँ दस्वें घर में के तू बैठा हुआ हूँ और बार्वें घर में कोई भी ग्रह बैठा हुआ हूँ या दस्वें घर में शनी हो, सूर्य हो, ब्रस्पति हो, कुछ भी हो, और बार्वें घर में भी कोई भी हो, चंदर्मा पाच्वें में होगा ज़ा है, अगर ऐसा इनसान कोई भी लब मेरिज करेगा, तो वो उसको चुनकर के करेगा, जो इनसान स्वैम बरबाद है, खुद किसी काम का नहीं, निकमा है, जिसका अपना सब भावने ढंका या जिसका अपना ही हलाद ढंके नहीं है, वो सिर्फ उसी से प्यार करेगा, उसको समझा के देख लो, उसके जीवन में कोई ढंका इनसान आने के लिए लालियत भी होगा, तो वो उसको ठोकर मार देगा, और बुरे को ही चुनके लाएगा, इस तरह के एकजमपल भी हमारे सामने आते हैं, इसका मैं एकजमपल दे जेता हूँ, यह भी आज ही हमारे सामने आया था, कि इसी योग के अंदर एक आदमी आया, वो इसके बच्चे बड़े-बड़े हो चुकी है और वो उसको घर दे लिया करके उसके साथ रहने के लिए बटाए तो यह योग जो प्यार भी बसाता है बेवकुफी अलब बसाता है अगर पांचवा घर खराप हो जाए और पांचवा घर अगर शुब हो तो इंसान इतना बड देश वक्त कि अपने प्यार यानि कि देश के प्यार के अंदर अपने जान भी निच्छावर कर दे और लोगों के सामने एक्जम्पल बन जाए शहिद भगत सिंग जी की तरह तो पांचवा घर इसलिए इजद मान पर्दिश्चा का भी होता है यहां अगर खराप ग्रह ब तो आपकी ओलाद सुख देने में नहीं होगी तो ओलाद का भी घर पांचवा होता है छटागर छटागर सारी जनम कुली में सबसे ज्यादा पावर्फुल घर यह त्रिक भवनों की श्रेणी में तो जरूर आता है लेकिन बैटा अगर आज से हम कुछ दशक पहले चले जाएं जब हमें कुवों से पानी निकालना पड़ता था या तालाबों से पानी लाकर के पीना पड़ता था तो यह वही घर है और वही पानी है कि कुवे के पानी के बिना या तालाब के पानी के बिना हमारा गुजारा नहीं है और ये च्छटा घर क्या लिखा है रोग शत्रु कर्ज दामाद मामा भांजे बतीजे दोहते पोते जीजा साला मुकेश अंभानी के पुंडली के अंदर च्छटा घर बड़ा जवर्दस्ता बात है बहुत ही जवर्दस्ता तो आप देख लिए उसके बहुएं हो उसके पोत्रों हो उसका कर्जा हो सब बड़ा है सब बहुत अच्छा है और कर्ज भी छटे घर से और जिसके छटे घर अबाद हो वो नौकरी में अवल होता है टॉप होता है और जो अपना काम भी करते हैं छटा घर अबाद होने में बिटा वो अपना काम भी नौकरी की तरह करते हैं जब मैं जाता हूं तो मैं JW मैरेट में रुखता हूं सुष्य बहुत सालों से तो वो समंदर के ओपर यह है उसके किनारे तो तो वहां मैं देखता हूं मुकेश अमाने का हेलिकॉप्टर फिक्स टाइम पे जाता है और मेरा भी छटा घर को यह बाद है तो मैं भी अपनी पंक्चुल्टी को वैसे ही बनाके रखता हूं मेरे लिए एक एक मिनट बहुत माइने रखता है तो लाल किताब भी जब कोई इनसान पंक्चुल्ट ना हो तो छटे घर को जगाने का काम करती है बच्चे की बुरी आत्रों को उसके भटकने को रोकने के लिए छटे घर को जगाती है और जब उसको अचानक कहीं से कोई लाप राप्त करना हो और उसको आइडिया ना सूझ रहा हो तो तब भी जटे घर को जगाने का काम करती है। और रोग भी क्योंकि जो दिमाग में विजी रहेगा वो फिजिकल एक्सरसाइज नहीं करता बिटाuchen jelly एक्सराइज नहीं करोगे सिर्फ मैंटली एक्सराइज करोगे तो उसक्राइज में और जब भी अपने दोते जीजा साला ये जब भी सामने आते हैं तो आगमे सोच में पड़ जाते हैं कि इनकी इज़त क्या है इनको कहां रखना है कैसे ले करके चलना है इसी लिए भी छटा घर इन समरिष्टों को दिया गया है और ये छटा घर जिसका अबाद हो और शुक्रहों से अबाद हो तो बेटा ओ इनसान गरीब के घर में भी पैदा होगा तो बहुत अमीर होगा मैं तो यहां तक मेरा मानना है कि अगर मुकेश अम्भानी शुरी दिरुबाई अम्भानी जी के घर पर पैदा ना हुए होते तो शायद दिरुबाई अम्भानी इरलाइंस इंडस्री के मालिक न बन पाते हैं तो यह बेटे का भाग मैς इसको मांता हूँ और शायर यही रिजन है कि अने लंबानी ने काम किया तो वो फेल हुआ लेकिन मुकेश अमवानी जिस भी काम को अपने हार्थ में लेते हैं वो पार जाता है क्योंकि पास और फेलियर हमारे दिमाग में से पैदा होता है तो दिमाग के अंदर चलने वाली सुक्ष्मत रंगे किसी भी आइडिया को प्रबल रुप में बना करके उसको इंप्लिमेंट करने की जो ताकत है वो जनम कुणली के छटे घर में से उत्पन होती है किसी भी चीज को गुप्त रखना सी आइडि करना जांच पड़ताल करना किसी भी आइडिया को सीक्रेट सर्विसीज जैसे गुन देना यह बेटा च्छटे घर का काम है और किसी घर का काम नहीं तो च्छटा घर बहुत बहुत एहम मना जाता है इसको सिर्फ और सिर्फ बिमारी के साथ जोड़कर के देखना बहुत बड़ी मुर्खता है संपन और सोचने वाला इंसान बिमारी ही होता है बस इस तरह से सोच की चलिए से ठीक है साथवा घर व्यवसाइट यह रोजगर की स्थिति पत्नी ग्रस्ती जीवन साथी यह सब विल्कुल ठीक मैं इससे सहमत नहीं जोतिश बिटा बहुत पराणी विद्या है बीच में खो गई थी फिर वापस हम इसे सब कर रहे हैं ehkä साथ है साथ्वे घर का संबंह एक अच्छी ग्रस्ती के साथ है ча musun अगर साथ्वे घर के अंदर को शुख्रय बैठे हुए तो अच्छी के साथ संबंह और अगर उसकी अंदर कोई बुरे ग्राय बैठे हुए हैं आपस में लणने वाले ग्राय बैठे हुए हैं तो बुरी घ्रति के साथ में भी संबंध है और जाना तर दुनिया बहुत सारी दुनिया उनके तो साकोरे घर के अंदर कोई घ्राय नहीं होता तो फिर ये शादी शुदा जिन्दगी का घर कैसे हुआ रोजगार वेबसाई का घर कैसा हुआ और फिर इसके उपर कहा जाता नहीं राशी स्वामी जहां जाकर के जैसा बैठा हुआ होगा वैसा होगा ऐसा भी बिल्कुल नहीं मैं तो आपको यहां पर अगर साथवे घर के अंदर धनू या मीन राशी आ रही है और ब्रस्पती अगर करक के अंदर बैठे हुए हैं तो बैटा मैं तो आपको तब भी लोगों की ग्रस्ती पर बात दिखा सकता हूँ या यहां तुला या दिखा सकता हूँ तो यह सब बाते आगे समझाएंगी यह वेफसाइब का घर है सत्य है लेकिन वह वेफसाइब जो इनसान पार्टनर्शिप में करता है वरना दूसरा कोई भी वेफसाइब वह कहां से आएगा यह हम आगए दसवीं बारवीं क्लास के बाद यह बात करें और यहां पर पार्टनर्शिप का यह गरस्ती का मैंने आपको बता दिया शुब है तो शुब है तो अशुब है तो अशुब यह हो गया हाँ जीवन साथी के सुख और दुख यहां से तोले जा सकते हैं यह एक बात सकते हैं और अपनी डेली इंकम में फ्लेक्शुशन वो संबंद जो थोड़ी थोड़ी देर चलते हैं उनका घर जरूर है तो यह किसी का भी चाल चलन जो खराब हो जाता है उसके अंदर साथ में घर का बहुत बड़ा रोल होता है क्योंकि यह साली का घर है जिसके लिए हमारे हिंदुस्तार में एक आवज बनी हुई है साली अधिगर वाली तो यह चीज सिरफ आग्मियों पर अप्लाई नहीं होती औरतों पर भी होती है क्योंकि जीजा साली के रिष्टे भी बहुत देखे जाते हैं तो यह वैस संबंदों का घर यह भी बता है आठावा घर दुरगटना दोका यह सब चीज है अचानक होने वाली तकलीफ है मृत्यों मजे की बात क्या है कि मृत्यों का कारण उत्पन करने वाला यह घर है मृत्यों का कारण उत्पन करने वाला यह घर है मनप्री यह जो मैं अभी चेंजिंग बता रहा हूं बेटा यह बाल में तुमने सारे क्रेक कर देने हैं ठीक है मृत्यों का कारण उत्पन करने वाला यह घर है लेकिन मृत्यों देने वाला घर है यह मृत्यों सिर्फ एक ही किसम में देता है जो एक्सिडेंटल मौत होती है लेकिन इसके बार भी मृत्यों के हजारों कारण बनते हैं तो उस कारण की जो उत्पती का कारण है वह यहां से उत्पन होता लेकि मृत्यों दूसरे घर देते हैं और जब आपको एस्ट्रों बन जाओगे तब पता चलेगा कि चौथा दूसरा साथमा घर जिसको हम बहुत बड़ा मानते हैं अच्छा मानते हैं एक्चुल में मृत्यों वही देते हैं तो यह हो गया लेकिन एक और बार बताता है जो लोग अचानक अमीर हो जाती है जिनको अचानक बहुत धन संपता मिलती है अचानक की रातो रात उनकी एप चल जाती है अचानक की उनको कोई रिश्यदार मज़ता उनका धन संपती मिल जाती है अचानक की रा चलते उनको या गड़ा हुआ धनी मिल जाता है या लोटरी निकल आती है वो जनम कुंड़ी का आठवा घर ही दिल बता है आठवा घर इसकी शुब्दा और अशुब्दा को तै करना सबसे टफ टास्क है सबसे टफ और इसके बारे में आगे हम बहुत डिटेल से बात करेंगे शायद एक दिन हमारा पूरा एक घर के खूबिये बताने समझाने में ही गुज़ा चाए ऐसा भी समय आएगा तो आठवा घर ये हुआ और आठवा घर बहुत ही गहराई की बुद्धी दुनिया को देखने में बेकूफ लगे लेकिन कामजाबी का स्थार बहुत उच्चा ये भी आठवा घर ही देता है नौवा घर नौवा घर भागय अस्थान बड़ी चर्चाएं हम सुना करते थे जब छोटे थे कि भागय प्रबल होना चाहिए भागय प्रबल होना चाहिए मैं तो कह रहा हूँ किसी का भागय चलो प्रबल हो अच्छी बात है पर ना हो तो ज़्यादा अच्छा है ये मैं शब्द क्यों बोल रहा हूँ भागय स्थान प्रबल होने का मतलब माँ बाप के द्वारा दिये हुए सुफों की वज़े से उलाद का बिगड़ जाना नकारा हो जाना और माँ बाप ही इतना सक्षम आनमी को रहन सहन दे दें कि जिसके करन बच्चे को कोई तकलीफ ही न महसूस हो तो बिटा ये नुवा घर हुआ अगर शुब है तो और अगर करें नौवा घर बिलकुल खराब हो बरबात हो खराब रहा करके बैठ जाए माता पिता के जीवन की बक्खियों उदर जाती है उनकी जीवन में इतनी तकलीफे होती है ना भाई बेहन के ढंक से सुख ना सुखों के वैसे सुख ना उनको दुनियादारी से स्पोर्ट मिल पाती है ना उनका भागय चल पाता है ना उनका करम चल पाता है एक छोटा सा एक्जामपल दे जेता हूं बहुत सारे लोगों के काम आएगा कि अगर ब्रसपती पहले घरों में और केतु बाद में घरों में हो और चंदरमा नौए घर के अंदर बैठा हुआ हो उनके माता पिता को बहुत तकलीफ है जिलने पड़ती है रुपए पैसे प्रॉपर्टी घर की सुक्षानती को जासे अगर मानली जीए बुद्ध आगे शुक्र पीछे हो और केतु नौए घर के अंदर बैठा हुआ हो तो पिता को अपने भाईयों का सहरा मिलनी पाता जिन्दगी के अंदर इतनी फ्लेक्शेशन होती है इतनी जगा से भाग दोर करनी पड़ती है और फिर भी काम जाबी नहीं मिलती और टेंशनों पर टेंशन होती है यह नौवा घर लेकिन इसी के अंदर लाल किताब के लाव वाईज अगर कोई शुक्र रहा करके पैठ चाहे तो बैटा भागे इतना बढ़ता है इतना बढ़ता है कि माबाप की तरफ से इतना कुछ हो करके मिल जाता है कि बच्चे कोई शाय सारी जिनकी काम ना करना पड़े तो इसी लिए भागय अच्छा हो अच्छी बात है लेकिन जिनका भागय अच्छा हो उनको शुरुवाती दोर के अंदर बहुत मेहनत करवाने के एडवाइज आपको देना जब आप एस्टर लाजर बन जाएंगे यह बहुत जरू भी ऐसी देता है कि जो यह पासा डालते सीधा पड़ी जाता है लेकिन मेहनत की कमी की वैसे मैंने बहुतों का भागय अपने जीवन के लिए बिगड़ते देखा है माबाप और भाई बेनों पर डिपेंडनेंट बजाती है ठीक है दस्वा घर कामकास पिता अब समझ नहीं ही आता कि क्या करें? डेली इंकम के बारे में मैंने कहा कि मैं सहमत नहीं हूँ और यहां कामकास बहुत यह कह सकता हूँ कि जो बैठ करके करने वाली दुकानदारी या के करने वाली नौकरी या राइनिती, ये सब कुछ दस्वे घर से देखा जाता है, लेकिन ऐसी अवस्था के अंदर छटा घर भी अगर प्रबल हो, या छटे घर के मालिक के साथ में संबंध हो, तो नौकरी में आदमी बहुत अच्छी प्रबल चीज़े पाता है, लेकिन दस्वे घर सारे कामकाज के लिए नहीं है, तो इसलिए जो जो च्छी भाई इससे सारा कामकाज देखते हैं, वो पिलकुल और बिलकुल गलता है, ठीक है, राइनिती देखिए, पिता का घर देखिए, पिता के घर के अंदर के हालात देखिए, मिल जाएंगे, काम किस परकार किस नेचर से करना चाह पर कामकाज उस ग्रैसी एकॉडिंग होगा बिलकुल नहीं है और यही योग आप अपने कामकाज की जगह पे परभाव कितने परसेंट डाल सकती हो कितने आप सक्षम अपने आपको किना सकते हो कितना आपका बॉस आपकी बात मानेगा आपसे बड़े लोग आपकी कितनी बा और आप कितने प्रबल तरीके से काम करने वाले हो यह इस से देखा जाता है और ग्यार्मागर बड़े भाई बेहन हमारे दादा इनके लिए यह है और लाबका भी लिखा है ठीक है बांते हैं कि यह लाबका ग्रह हो सकता है लेकिन ये घर रियालिटी में हमारे बच्चों की पैदाई से संबंदित घर है आप भी कहेंगे गुरुजी क्या बोल रहे हैं पांचवा घर बच्चों का होता है ये तो हम मानते हैं लेकिन बच्चों की पैदाई से संबंदित जो घर है वो ग्यारवा का रहे है कि आपके यहां बच्चा असानी से पैदा हो भी जाएगा कि नहीं ये बिमारी का घर है और हर तरह की बिमारियों की लगबग जो शर्वात है यहीं से आती है इस घर का बहुत बड़ा रोल है बिमारियों को देखने के लिए और ग्यारवे और चौथे घर के कॉम्बिनेशन में अगर बहुत शुग्रे बैठे हुए हो तब ये लाब का स्थान है वरना ये पूरा लाब का स्थान नहीं है लाब बिना चौथे घर के ग्यार्मागर कुछ भी हो सब बेकार है इसे यह हुआ हां अगर कोई अध्यात्मिक प्रबलताइं देखनी हो और पहाडों के सुख देखने हो तो हम ग्यार्मे घर को देख सकते हैं पहाडों पर बसने वाले धार्मिक स्थाल देखने हुए हो तो ग्यार्मागर देख सकते हैं और बहुत सारे दुनिया के आपने बहुत सारे ग्यारमे घर में बैठे हुए देखे होंगे लेकिन वो इनसान दुखी का दुखी ही आपको मिला होगा और वो तो दुखी छोड़ी हो उसकी ओलाद भी ढंक से नहीं काम जाब हो पा रही होगी बेटा ग्यारमा घर तो इतने खराब हलात भी देता है तो इसको लाब का कैसे मान सकते हैं और बारवा घर बारवा घर खर्चे का है मोक्ष का है सबसे ज़्यादा कर्ज का घर यही है ऐसा कर्ज जो ना उतरने वाला जिसके लिए बहुत परियास करने के बाब जुद भी उतारने के बाद भी फिर कर्जा लेना पड़े वो बार मांगा रहे हैं और मिया बीबी के रिष्टे के अंदर या जीवन साथी के अलावा कहीं और संबंदों के अंदर अपनी सेहत को खर्च करते चले जाने का स्थान भी यही है और शौक शौकों के उपर खर्च करने का घर भी यही है और दिखावे की जिन्दगी जीने के लिए अगर दूसरे घर में भी शुप ग्रै बैठे हुए हों, शुकर के दुश्मन और शुकर के ही दुश्मन बारवे घर के अंदर बैठे हुए हों, तो आजमी बहुत बड़ा दिखावे बाज हो जाता है या बहुत बड़ा गुस्से बाज हो जाता है, तो दोनों ही स्थित्यो के अंदर खराबी होती है और बार में घर के अंदर अगर आपस में दुश्मन ग्रै बैठ जाएं तो बेटा जीवन के अंदर जब बिमारियां शुरू होती है तो फिर ठीक होने का नाम नहीं लेती जब तक कि उनको लाल किताब के उपयाव से निकाल ना दिया जाएं और यह यहां आकर के एक यहां अगर खराब ग्रै इस घर में और साथ ही दूसरे घर में भी हो तो बेटा जीवन के अंदर बहुत अकिफे देता है टीक है जैसे चंदर दो के तू बारा आपस में दुश्मन ग्रै तो यह ऐसे इंसान के लिए कहा जाता भी या तो तेरे को पढ़ा का सुख मिलेगा अब ज़्यादा पढ़ाई लेनी है तो पुत्र नहीं मिलेगा और पुत्र चाहिए तो ज़्यादा पढ़ाई मिलेगी तो दूसरे और बारवे का बहुत बड़ा संबन्द है जो आगे चलके हम बात करेंगे क्योंकि अब यह पहला है यह मैंने आज बारा अबने लिखा भी होगा और यहां पर मनप्रीत आपको बाद में गाइड करेंगे कि अगर मालो किसी से कोई चूक गिया है या कुछ है तो वह कहां से कैसे प्राप्त कर सकते हैं मनप्रीत आपको वह भी गाइड करेंगे तो इस परकासी यह यहां हुआ पहले आज इन घरों को समझना बेंतखा जरूरी था इनको समझे बिना कि यह चीज़ के यह घर किस-किस का है अगर हम मनलो ग्रेय की बात भी करते है कि कौन से घर के अनदर कौन सा शूब है कौन सा शूब है कौन सा उच्छ है कौन सा नीच आँ तो वो अगर मैं पताने लगता तो आपके दिमाग के अंदर बिलकुर भुचाल सा मचता है कि इसका मतलब क्या है लेकिन अब जब हम आपको आखे शुब और शुब ऊच और नीच ग्रै बताएंगे इन घरों के अंदर तो आपको साथ में ये भी आप कंपेर करके देख सकते हैं कि यहां ये शुब हुआ तो किस किस चीज़ की बड़ातरी देगा और शुब हुआ तो कौन कौन सी चीज़ में कम ही देगा अगर यहां नीच हुआ तो कौन सी चीज़ को बिलकुल बेकार करने वाला है अगर उच ह हुआ तो कौन सी चीज बरके देने वाला है तो इतना आसान आपके लिए ये होने वाला है जो आज आपको बताया इसके बात तो अब मनप्रेट एक बटा यहां पर यह चीज छोड़ दो कि कौन सा ग्रह कौन से घर के अंदर उचका होता है कौन सा घर किसका है समयगे यह जो चार चार्ट है बटा यह इन सब के लिए शेरिंग पर लगा दो ताकि यह लोग अपने अपने लिख भी ले डाउलड कर रहें तो यह करके आप अभी एक हफ़ते तक यानि कि अगले संड़े तक आप इन सब को समझिए देखिए जानिया आप इसको जुबाने याद करिए ताकि अगली बार जब हम बात करने लगें तो आपको बहुत ही असानी से बहुत ज़्यादा चीजे समझाने लगें ठीक है जब मैं क्वेस्चन करूं कि नीच का कहा होता है तो आप में से ही कोई जवाब देगा और जब मैं कहूं उच्छ का कहा होता है तो आप में से ही कोई लेंगे हमारी बाते भी होंगी ताकि हमारा समय भी बहुत अच्छा पास हो और हस्ते खेलते हम इस जोतिश को सिखें पर सीरियस मौल ठीक है ना मनप्रेत आप देखना ज़रा किसी का कोई सवाल तो नहीं बैटा पुड़ी देर हम भी देख ले सबसे पहले सवाल है जो आपने शुक्रवादा लोग पहले पताया था उसके अंदर रेटिंग का नाम नहीं देखें के पून का मोडल है कि अगर बतो और शुक्र दोनों एक साथ बैटे हो तो उस कंडिशन में क्या होगा यह तो बिटा प्राइमनी क्लास के अंदर ट्वैल्थ का स्वाल पूझ लिए है पर बताऊंगा क्योंकि मैंने कहा है कि जो प्रारामभी का वस्था पार कर चुके उनके लिए भी जवाब होने चाहिए अगर बिटा शुक्र और बुद्ध दोनों ही साथ होते हैं तो लाल किताब कहती है कि शनी शुब हो जाता है यानि कि के तू अच्छा हो जाता है ऐसा इंसान पॉजिटिव सोचता है मीठा बोलता है काम निकालने की तर्दीब उसको जनम जात मिल जाता है तो इसी को बोलते हैं के तू यह शनी का शुब हो ना ठीक है ना और क्या स्वाल है बेटा यहां पर फिर यह चीज़ दिपैंड हो जाती है कि यह सारे मिलके के तू पर द्रश्टी डाल रहे हैं या राहू पर द्रश्टी डाल रहे हैं यह राहू या राहू या के तू सी-से-थ- हर का सुभन होता है कि δूसरे गरमें होंगे तो कुछ और होगा बार्वे घरमें कुछ और गैयार मैं कुछ और होगा यह तो बिटा अगर इस तरह के हालात हो जाए तो बैस क्या होता है बैस होता है कि इन ग्रहूं की द्रश्टी अगर राहू पे पड़े आलमी तो भी बरबाद कारण यह कि राहू को हमारी सोच का माली कहा गया है इनकी द्रश्टी केतू पे पड़े तो हमारी अलाद बरबाद क्योंकि पुत्र का कारण के अब जिस घर के अंदर जो ग्रह उचका माना जाएगा अगर वह हमारी जनम कुली के अंदर सही अवस्ता में पड़ा हुआ सही वक्पे आता है तो वह हमें सुख देगा और जब उस घर के अंदर बैठने वाला कोई भी अशुब ग्रह जो वहां पर बहुत यह अशुब मना जाता है उसके टाइम में हमें बहुत दुख मिलेंगे तो आठ ग्रह कठे होने से कोई कोई खास हसा नहीं पड़ता हाँ दूसरी कुण्डियों के अकॉर्डिन या तो आदमी बरबाद जाना होता है या अबाद जाना होता थोड़ा लेकिन बात वह है अगर राहू पे द्रश्टी पढ़ गई तो अपनी अकल गई और राहू ग नर उलाद का सुख नहीं होगा घर पहला भी सुखने तो अइसी वश्ता में इंसान सुखी होने लायक कमाती हो सकता है लें किन बिन टेंशनों के जीले ऐसा कभी नहीं होता तो ज्यादा ग्रया इकठे होना कोई अच्छी चीज नहीं है अच्छा बोलो बेटा यह तो बेटा जब तुम एस्ट्रलाजर बन जाओगे तब ही पता चलेगा क्योंकि कोई एक योग नहीं है ऐस्ट्रलाजर बनने का एस्ट्रलाजी के लिए सूरे का उच्छ होना बहुत जरूरी है एस्ट्रलाजर बनने के लिए बुद्ध का काम से संबंध होना बहुत जरूरी है अच्छा एस्ट्रलाजर बनने के लिए शनी की रिसर्च बहुत जरूरी है और बहुत अच्छा एस्ट्रलाजर बनने के लिए केतू का बहुत शुब होना या बहुत ही शुब घर में बैठना शुब हो या ना हो यह शुब घर में बैठा हुआ हो बहुत जरूरी है और भोले नात की पूरी किरपा रहे और हर चीज़ टिप्स पे हो इसके लिए चंदरमा का भी बहुत अच्छे घर में होना बेहुत जरूरी है और एस्ट्रलाजी से पूरी तरह से कमाई हो इसके लिए जनम कुड़ी के अंदर मंगल का शुब होना बहुत जरूरी है और बुरी ऐस्ट्रलाजी अगर कर रहे हो तो शुक्र और रहू का खराब होना जरूरी है और अच्छी ऐस्ट्रलाजी कर रहे हो तो ऐसे में ब्रस्पती का शुभ होना बहुत ज़रू ही है मैंने सारे ग्रैग इनवा दिये लेकिन ब्रस्पती नहीं बोला जिसके कारग्यान माना जाता है क्योंकि ब्रस्पती हवा है अब जब धुआ निकलता है तो हवा दुए वाली हो जाती है और वही बागान में चलती है तो खुश्बू वाली हो जाती है अगर फलो वाले बाग में चलती है तो फलो की खुश्बू लेके चलती है फूलो वाली बाग में चलती है तो फूलो की खुश्बू लेके चलती है ब्रस्पती का अपना नेचर हवा है वो जिसके साथ मिलता है उसका फ़ल देने लगता है इसी लिए ब्रस्पती अकेला एस्टोलॉजर नहीं बनाता है यह ब्रस्पती गुरू बना सकता है किसी वी फील्ड का गुरू बना सकता है लेकिन वो फील्ड दूसरे इसलिए सूर्य बुद्ध पहले घर में हो तो लाल किताब के अंदर लिखा जाता है बहुत ही उत्तम जोट्शी सूर्य तीसे घर के अंदर हो आदमी जोट्शी सूर्य दूसरे घर के अंदर हो आदमी जोट्शी और सूर्य पांच में में नौवे में हो तो भी आदमी जोच्छी चंदरमा साथ में में हो तो भी जोच्छी और चौथे घर में अच्छे शुब मेत्र ग्रै बैठे हो आदमी शौक किया बहुत अच्छा जोच्छी और शनी दसमें घर में हो आदमी जबर्दस्ती जोच्छी बनने की कोशिश करता है लेकिन डंग से बन नहीं पाता है तो मेरे खाल काफरी मैंने बता दिये बाकी और बहुत सारे योग है बिटा जो इनसान को जोशी बनाते हैं इसलिए जोशी की तरफ की जिग्यासा दुनिया के अंदर मैक्सिमम लोगों को है जो जोशी के बारे में जानते हैं वो इस विद्या में जाना चाहते हैं तो आगे-आगे हम उसको भी क्लारिफाइद करेंगे और कुछ क्या चीज़ जर्पन कुंद्रा जी का ये प्रशन है हाँ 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 और शुकर बाहरे गर में हूं ठीक है तो इनमें से कौन सा ग्रै पहले बैठा हुआ माना जाएगा तो बुद्ध पहले माना जाएगा ना बैटा जी हुरी वो इनका क्वेशन देली बैटा लाल किताब की जब बात आएगी तो एक से छे घर को पहले घर कहा गया है और सास से बारा को बाद के घर कहा है लाल किताब की जब बात आएगी तो एक से छे घर को पहले घर बोला गया है और सास से बारा को बाद के घर बोला के लेकिन अगर सास से बारा में हो या एक से छे में हो माल लीजिए बुद अगर दूसरे में बैठा है और शुकर चौते में जाकर के बैठा है तो इसमें हम मानेंगे कि बुद पहले अपने से पहले में बैठा हुआ है अपने से पहले ब और अगर ग्रहों की बात करें तो जो हम पहले घरों की बात करें जैसे मैंने एक्जांपल दिया कि पहले घरों में ब्रस्पती हो के तुबाद के घरों में हो तो चंद्रमा शुब होता है तो ऐसे में एक से छे के अंदर ब्रस्पती हो साथ से बारा के अंदर अगर के तू हो तो चंद्रमाश शुप होता है तो यह इसका पूरा जवाब है और कोई जवाब बेटा और कोई सवाब जी है एक सब्सक्राइब कोई बात नहीं तसली से लोग कोई प्राब्लम नहीं कोई चल पारे नहीं कि कोई भी गर्शुप कैसे होता है वही सीखने तो आप आए वह एक दिन में कैसे आपको एसलोजर बना हूं थोड़ा समय लगेगा बेटा उसके लिए सब्र बहुत जरूरी है मैंने जो शुरुवात में बोला है तो थोड़ा सब्र करके आपको अभी यह बहुत लंबा सीख दिखाने वाला हूँ यह आपको तया करना है कि आप कब सीख गए हो ठीक है और आगे कि क्या कोई भी ग्रेट कोई एक रहे दो या तीन गर में हो सकता है बिलकुल हो सकता है क्यों नहीं हो सकता अब जैसे ब्रस्पत और शुक्र दोनों मिल जाए तो शनी सभाव केतु होते हैं तो एक तो ये केतु है या केतु सभाव शनी होता है तो शनी है दूसरा चंदर और शुकर मिल जाए तो केतु खराब होता है तो वाह फिर केतु होता है यानि कि शनी या केतु कुछ भी लगा लो ठीक है मंगल और बुद मिल जाए तो वो राहू होता है तो एक राहू वो जैन्मन है और ये तो मल्टीपल घरों के अंदर इस तरह से होंगे बैटा और ग्रह कोई एक सिर्थ दिखने में जो एक है वो नहीं अब जैसे शुकर और बुद्ध है ये मिलकर के सुर्य बनता है अगर शुकर बुद्ध होई ह तो बैटा एक तो शुकर बुद्ध जहां ही कठ है वहां सुर्य होगा और सुर्य एक जहां दूसरे किसी घर में आते हैं वहां सुर्य होगा तो इस परकार से ये लाल किताब की बहुत ही खास विदा बैटा यही इसको इतने बड़े विज्ञान की कारक बनाती है क्योंकि इसने बहुत खास तरीके से बहुत खास चीजे दुनिया को दी है तो दीरे-दीरे करके आपको समझ आ जाएगा कि एक ग्रै मुल्टीपल जगा पर भी हो सकता है और क्या क्वेस्टन है बटा नितिन अगरवाजी के ये क्वेस्टन है कि प्रोफेसर करियर के लिए क्योंसा ग्रैज में वारता है बटा जो चीज आज तक सारे एस्टालाजर पढ़ते आ रहे हैं मैं उससे सहमत बिल्कुल नहीं हूँ और अगर मैं उससे सहमत नहीं हूँ तो यह दस्वें घर के बारे में च्छटे घर के बारे में पांचवें दूसें चौसें नौसें पारे में बात करके मैं भर्मान नहीं सकता हूँ. जब ये सीखते सीखते आप कम से कम पंद्रा बीस हफते तक पहुंचेंगे जब आपको ये ग्रह समा जाने लगेंगे उस वक्त में मैं आपको सब को बता पाऊंगा कि इसके लिए कौन सा ग्रह जिम्मेवार होता है और दसवे घर में बैठने वाला ग्रह दूसरे घर में बैठने वाला ग्रह छटे घर में बैठने वाला ग्रह साथ वे घर में बैठने वाला ग्रह नौए घर में हो सकता है प्रफेस्शनल लाइफ के बारे में ये आपको आगे समझाया जानेगा और कोछ पेटा जी प्रकास जी का ये प्रश्चन है कि जो गुरू और केतु बाई लोग चंदर के लिए आपने पताया था उसमें गुरू और केतु दोनों ही बाद के घरों में हो तो क्या हो भी शुबत का है तो बाकी के लोड करेंगे कि कहां पर किस साथ कौन सी mixing हो रही है चंदरमा को कोई ग्रेव और खराब कर रहा है कर लेकिन चंदरमा में प्रान हुंगे ब्रस्पती में बीप्रान हुंगे अपने चेले के साथ करके वो बहुती शुब वस्था के अंदर होता है, मालो अलग-लग भी हो, तो तब भी उन दोनों में जान होती है, लेकिन अगर केतू पहले घरों में हो और ब्रस्पती बाद के घरों में हो, तो ब्रस्पती चाहे कितना उचका और कितना भी सक्षम बैठा हुआ हो, ब्रस्पती खरा और अच्छा बैठा हुआ हो ब्रस्पती खराब होता है और क्या को स्टन है बिटा अगला प्रस्टन मुरी राहूल गैंड का है राजनिती के लिए कौन से ग्रैंज जादा मजबूर होना चाहिए शुक्र और शनी शुक्र और शनी राजनिती देती है तो राजनिती में तो बैटा काम्याब लोग भी है और छुट भईये भी है एक वो जो हर नेताओं के पीछे पीछे चक्कर काड़ता रहता और बाहर निकलते ही अपना बड़ा बड़ा पखान करता है लेकिन जिंदगी में कभी ढंकानेता नहीं बन पाता है लेकिन राजनिती से पूरा संबंद होता है वो होता है शुक्र और शनी लेकिन राजनिती में असीमित कामजाबी उससे लाब वाके किसी पद पे पहुंच जाना इसके लिए सूर्य और मंगल देखे जाते हैं और अगर सूर्य और मंगल अपनी स्थितियों के अनुसार प्रबल नहीं होंगे अच्छे नहीं होंगे तो इनसान कामजाब मेता कभी नहीं बन सकता क्योंकि सरकार और सरकार चलाने का दैट्व सूर्य के पास है और सूर्य की करनी का लाब देने का दैट्व मंगल के पास ह तो इन चार ग्रहों को देखे बिना राजनेती कभी भी डिसाइड नहीं की जा सकती है और बेटा उनके टाइम पे ना टेंड होने की सजा हम नहीं पाएंगे तो इसी लिए इस तरह के आदे दूरे क्वेस्चन नहीं चलेंगे काम के इसकी जगह किसी और का क्वेस्चन है कि अगर कोई भी तरह हो तो उसका दान क्यों किया लाइग पहाड़ों की हवा भी शुद होती है और हवा सही माइने में प्योर ही होती है इसलिए कहा जाता है कि ब्रस्पती स्वैम कभी अशुब नहीं होते कभी भी बुरे नहीं होते उनको दूसरे ग्रहों का मिक्स्चर खराब करता है उनको दूसरे ग्रहों का मिक्स्चर वो खराब करता है तो क्वेस्चन क्या था बेटा अगर कोई भी ग्रै शुब होता है जो ग्रै शुब हो उसकी वस्वों का दान कभी नहीं करना चाहिए और जो ग्रै जरम कुणली के अंदर अशुब है उनकी वस्वों का दान अगर आप रोज भी कर दो तो अच्छा है तो अब ये इन्होंने थियोरी कहां से सिखी कि शुब ग्रह की वस्वों का दान किया जाना चाहिए ये बैटा मैं नहीं जाता लाल किताब का कहना है कि शुब ग्रहों की वस्वों का दान कभी नहीं करना चाहिए हाँ यह जरूर है अगर आपका ब्रस्पती शुब है आप जाके पंडी जी को ब्रस्पती की वस्मय सोना पीले कपड़े हल्सी की गांट चनी की डाल ये सब कुछ देते हो के सर देते हो तो ये शुब है क्योंकि आपने ब्रस्पती की चीज बुरस्पती को ही दी अगर आप सरकारी अधिकारी को कोई तांबे की चीज देते हो जाकर के तो कोई बुरा नहीं है लेकिन वही आप गुड़ गेहूं का दान जाकर के गरीबों में करने लगते हो तो आपके लिए तकलीफ दे है क्योंकि सुरह आपका शुप है ठीक ह तो यह सारी बहुत गहराई की चीज़े हैं जिनके बारे में हम अगली क्लासों करेंगे तो बेटा मेरा ख्याल आज की क्लास की जो हमने शुरुआत करी आपको अच्छी लगी होगी और इसी प्रकार से जैसे जैसे हम आगे बढ़ेंगे यह और बहुत-बहुत-बहुत इंटरस्टेड होती चली जाएगी क्योंकि यह इतना गहन यह विज्ञान है कि इसकी जैसे-जैसे आप गहराई में उतरेंगे वैसे वैसे आप अपने आपको स्वस्थ और इंजॉइफुल महसूस करेंगे और सीखने की इच्छा प्रबल होगी और जानने की इच्छा प्रबल होगी लेकिन शुरुआती की खलासे हमेशा बोरिंग ही होती है आगे आगे दिल लगने लगता है जब आदमी काबिल बनने लगता है तो मतरानी बाकी जो भी जानकर यह आप आप यहां क्वेरी बॉक्स में छोड़ सकते हैं हमारे मनप्रीत और बाकी की सारी टीम आप सब लोगों के टच्छ में रहेगी किसी तरह की भी जूरूरते हों क चार से छे में एकठे होंगे इस ज्ञान वर्षा के अंदर आप सब लोग आओ इसमें नहाओ अपना जीवन पार करो और अपनों का जीवन पार करो इस तरह की मेरी ये ख्वाइश है कि सब के दुख दूरू और आप सब को पता ही होगा कि हमने एस्ट्रो साइंस अपनी एप पर एस्ट्रो लॉजरों के लिए एक पैकेज बनाया है और जो उननी सो निन्यानुए रुपए का है वो तीन महिने के लिए वैलिड है और तीन महिने के लिए आप उसमें से अंगिनत कुंडली ये निकाल सकते हो जिसके ओपर हमारे कंपणी का ना कोई लोगों होगा ना कोई नाम होगा आप अपने नाम से भी प्रिंट करके लोगों को वो दे सकते हैं क्योंकि वहाँ पर जो कुंडली रिपोर्ट वाला सेक्शन है उसको दबाते ही वाफाई के ओपर PDF डाउनलोड हो जाती है और उसके साथ आप अपना नाम जोड़के आप अपने क्लाइंटों को सबको दे सकते हैं और तीन मेने के सिरफ उन्हें सो निन्यनवे रुपे उसमें हमने रखे है वो इसलिए रखे है ताकि जादा से जादा लोग अच्छी परडिक्शन कर सकें अच्छे उपाई दे सकें लोगों के सुख दुख को अच्छा तोल सकें कहीं से कोई भ्रहमित वाली हालात ना रहें और हर किसी को अच्छा स्टीक जोतिश मिले और वो उससे सुख पाए तो अगर आप चाहते हैं कि लोगों का भी कल्यान हो बहुत सारे लोग शौक्या तो पर फ्री में लोगों को जनम कुली बाटते हैं तो उनके लिए यह अमर लोड करके अंगिनक प्रफाइल उसके ओपर डाल सकते हैं और बीस हजार कुल्णी अगर निकालने की आपकी एक शमता हो तो तीन मेने के अंदर आप वह भी निकाल सकते हैं तो चलिए अगले हफते चार से छे में फिर मिलते हैं और इसे आगे की बाते करते हैं मनपरी ताज आपको बाकी के कौन-कौन से लिए कहां बॉच्छ жब किसका घरया कहां पर अशुब है यह सारा चार्ट आपको यहां अभिलेबल करवाएंगे और अगले हफ्ते तक आप याद करके आएंगे ताकि हम कुछ सवाल जवाब भी कर सके जैमाता की मातरानी खुशें दे सुख दे तंद्रुस्तिय बक्षे और काम यह देता है सुखी रोगता है जैसे के गुरी ने आपको कुछ चार्ट के लिए बोड़ा था यह आपकी स्क्रें करेंज़ीमें ओदूसरा चार्ट секनली में कौूंसा ग्राइग कहां पर atoms का माना जाता है आज की सान के साथी के तब तक के लिए आप सब करने वाद